सभी भाइयों को सुरेंद्र सनसनीवाल की तरफ से नमस्कार। सबसे पहले तो मैं भाइयों से माफ़ी चाहूँगा कि काफ़ी दिनों से वीडियो रूटीन में नहीं आ रही हैं, क्योंकि पहले तो पीडीएफए में तीन चार दिन बिजी रह गए और फिर अभी तीन चार दिन झज्जर में बिजी रह गए। तो अभी आप सभी भाई जितने भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, मैं उनको कहना चाहूँगा अभी धीरे धीरे रूटीन में वीडियो आने लगेंगी। तो ये जो कंपटीशन चल रहा है, ये झज्जर में जो ब्रीड चैम्पियन हुई है murrah नस्ल का, जो murrah नस्ल में जीत के आए हैं जितने भी एनिमल्स पहले नंबर पे आए हैं, उनमें जो चैम्पियनों का चैम्पियन निकाल रहे हैं, तो इसको ब्रीड चैम्पियन कम्पिट ब्रीड चैम्पियन कहेंगे कि ब्रीड चैम्पियन कौन सा पशु होता है। यहाँ पे अभी ब्रीड चैम्पियनशिप चल रही है murrah नस्ल की और इसका पहला जो प्राइज़ है वो ढाई लाख रुपए है। तो इन पशुओं के बारे में मैं डिटेल से बताऊं उससे पहले मैं आपको कहना चाहूँगा, जो भी भाई ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं वो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इसके साथ साथ जो सब्सक्राइब का बटन है उसके साथ बेल आइकन का बटन है, आप वो भी दबाइए ताकि आपको वीडियोज़ का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। इसके साथ साथ जो भाई ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं वो भाई हमारा जो पेज है Sansaniwal Dairy Farm हरियाणा के नाम से, उसको लाइक करें ताकि यहाँ भी जो भी हम पोस्ट डालें वो आप तक पहुँचे। अभी मैं बता रहा था जितने भी जो कंपटीशन murrah नस्ल के हुए हैं उनमें से जो पहले नंबर पे पशु आए हैं उन्हीं को यहाँ पे पार्टिसिपेट किया जाता है ब्रीड चैम्पियनशिप के लिए। तो मेनली जो बड़े Bull हैं उनमें से एडल्ट Bull की कैटेगरी में जो फर्स्ट आया है वो, और जो दो से चार दांत की Bull की कैटेगरी में आया है वो वो Bull यहाँ पे खड़े किए हैं। छोटे बुलों को इसलिए नहीं बुलाया गया क्योंकि वो इनके आगे छोटे रह जाएंगे, उनका तो कंपटीशन इन बड़े पशुओं के साथ होगा ही नहीं। वही तरीका मान के चलिए यहाँ पे जो भैंसें हैं उनमें अपनाया गया है। जो आ, मिल्क ब्यूटी की है वो सामने भैंस है, एक साइड में ड्राई की भैंस है और एक दो से चार दांत जो कटड़ी है फर्स्ट आई है उसको भी यहाँ बुलाया गया है। तो अभी मैं बताऊं जो murrah नस्ल की जो मिल्क ब्यूटी का कंपटीशन हुआ था उसमें जो ये सामने जोटी चल के जा रही है ये नरेंद्र सेक्रेटरी हैं, murrah एसोसिएशन के हरियाणा के प्रधान हैं और काफ़ी पुराने ब्रीडर हैं जिनके पास गोलू नाम का Bull होता था। आ, तो उनकी ये जोटी है और मिल्क ब्यूटी कंपटीशन में पहले नंबर पे आई है। तो इसको यहाँ पे जजेज चला के देख रहे हैं, इसकी ब्यूटी देख रहे हैं और सबसे पहले कंपटीशन होगा दो भैंसों का, क्योंकि जो दो से चार दांत की जोटी है उसको साइड में खड़ा कर दिया गया है कि वो थोड़ा सा जैसे कि इन पशुओं के सामने छोटी रहेगी, इसलिए दो जो पशु हैं मिल्क ब्यूटी की और एक ड्राई की, तो इनका कंपटीशन चल रहा है। ये इनमें से एक पशु सेलेक्ट किया जाएगा और फिर एक पशु बुलों में से सेलेक्ट किया जाएगा और दोनों में से फिर चैंपियन निकाला जाएगा। तो यहाँ पे जजेज चेक कर रहे हैं जो मिल्क ब्यूटी की जो भैंस है नरेंद्र सेक्रेटरी डीडवाड़ी से पानीपत ज़िले से, उनकी इस भैंस को अच्छे तरीके से देखा जा रहा है। जो साइड में भैंस है वो भैंस कुंगड़ गांव के धर्मपाल गोयत जी हैं, उनकी भैंस है और काफ़ी वो भी पुराने ब्रीडर हैं, जाना माना चेहरा है डेयरी Farming में पशुओं का, तो बहुत बढ़िया काम है उनका भी। कुंगड़ भिवानी ज़िले में है और हमारे जो भाई हैं संजय गोयत वो पकड़े हुए हैं भैंस को। तो अब ये जो ड्राई की भैंस है उसको चेक किया जा रहा है। ये थोड़ा बहुत दूध वाली भैंसों का जो पेड़ हड्डी बॉडी स्ट्रक्चर चेक कर रहे हैं, थोड़ा सा मांस अलग से दिखाई दे रहा था तो उसको भी जजेज के द्वारा चेक किया जा रहा है। तो अभी इसको भी चला के देख रहे हैं कि इसकी चाल कैसी है और यहाँ दोनों भैंसों में से एक पशु सेलेक्ट करेंगे और फिर बुलों में से सेलेक्ट किया जाएगा। तो जो ये देखिए अभी दोनों भैंसें साथ में खड़ी करके जजेज इसको चेक करेंगे कि कौन सी बेटर है कौन सी नहीं है। इसके बाद जजेज जो बुलों का कंपटीशन है, जो Bull हैं दोनों, जो दो से चार दांत कैटेगरी में जो जीता है और एक जो एडल्ट Bull की कैटेगरी में जो जीता है उनको चेक किया जाएगा। बिल्कुल बारीकी से यहाँ पे हर चीज़ देखी जा रही है, छोटे से छोटी कोई चूक ना रह जाए जजेज के द्वारा। तो यहाँ पे नंबर वगैरह जो बैच नंबर दिए गए थे पशु को जो नंबरिंग की गई थी वो लिखी जा रही हैं और बारीकी से चेक किया जा रहा है पशुओं को। तो ये देखिए जो बहुत ही शानदार मेला यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया है हरियाणा गवर्नमेंट ने। और जो यहाँ पे जो पहला प्राइज जीतेगा, जो ब्रीड चैंपियन होगा, उसको दो लाख पचास हज़ार रुपये, ढाई लाख रुपये और जो दूसरे नंबर पे जो एनिमल रहेगा उसको एक लाख रुपए इनाम दिया जाएगा। तो काफ़ी शानदार इनाम यहाँ पे गवर्नमेंट दे रही है पशुपालकों को। तो ये देखिए बिल्कुल बारीकी से पूंछ पशु के टोटली चेक किया जा रहा है जजेज के द्वारा। और अभी Bull है, जो Bull हैं दो, उनको देखा जाएगा। तो ये देखिए काफ़ी शानदार एनिमल हैं, जो अडर की क्वालिटी है बहुत ही शानदार है इस जोटी की। और जो ड्राई कैटेगरी की भैंस है उसको भी चेक किया गया है कि उसकी मिल्क वैन कैसी है, उसके थनों की क्वालिटी कैसी है। और ये देखिए जो हरियाणा की शान कहेंगे जो Bull है वो बहुत शानदार कंपटीशन होता है बुलों का। तो ये देखिए जो सैनीपुरा गांव है गोहाना के पास, वहाँ के जो सरपंच साहब हैं उनका ये Bull पहले नंबर पे रहा है। तो धीरे धीरे हम सभी कैटेगरियों की, जितने भी कैटेगरियों की वीडियो हमने बनाई है, धीरे धीरे आपको दिखाते रहेंगे। आप हमारे साथ बने रहिए सभी भाई। ये देखिए अभी Bull को चला के दिखाया जा रहा है। और जो जगराओं में भी कुछ वीडियोज़ हमने बनाई थी वो भी अभी पेंडिंग ही पड़ी हैं, क्योंकि दोनों मेले साथ में आ गए तो आ, हम उनको तैयार नहीं कर पाए वीडियोज़ को। तो ये देखिए ये बिल्कुल ए टू जेड छोटी छोटी चीज़ें जजेज के द्वारा इन बुलों में चेक की जा रही हैं।
तो मैं कह रहा था कि आपको जो जगराओं में भी जो कंपटीशन हुए थे जर्सी के, एचएफ के, वो भी हम आपको दिखाएंगे धीरे धीरे। तो ये देखिए यहाँ पे अभी जो दो से चार दांत की कैटेगरी में जो Bull जीता है वो रानिया तहसील से है, शायद सिरसा ज़िले से। तो उसको भी चेक किया जाएगा यहाँ पे और दोनों बुलों को साथ खड़ा करके कंपैरिजन किया जाएगा। ये एक जोटी जो दो से चार दांत की कैटेगरी में पहले नंबर पे आई है, बहुत ही खूबसूरत जोटी है, बहुत ही शानदार, इसको भी देखा जा रहा है। लेकिन ये जो एनिमल हैं दो से चार दांत कैटेगरी के, ये थोड़े छोटे रह जाएंगे, इसलिए मेरे ख्याल से इसको ज़्यादा तवज्जो नहीं दी जाएगी जजेस के द्वारा। और जो ये सामने जो Bull दिखाई दे रहा है आपको दो से चार दांत की कैटेगरी में, चार दांत Bull बहुत ही शानदार और बढ़िया हाइट लेंथ का बिल्कुल साफ़ सुथरा Bull है और बिल्कुल एक छोटे से आम पशुपालक हैं। पहले हमने इनको कहीं मेले वगैरह में पार्टिसिपेट करते नहीं देखा, तो इसको ये लेके आए हैं। कोई बालों की कटिंग वगैरह ज़्यादा नहीं हुई थी, फैंसी ज़्यादा नहीं बनाया गया था Bull को, फिर भी इसने पहला प्राइज़ जीता है Bull ने। और इसका भी यहाँ पे चेक किया जा रहा है, चला के देखा जा रहा है और इन दोनों बुलों को फिर साथ में खड़ा करके कंपैरिजन किया जाएगा कि जो Breed Championship होगी उसमें कौन सी भैंस को और कौन से Bull को सेलेक्ट किया जाए। बहुत ही साफ़ सुथरा Bull है, पीठ पुट्ठा बहुत ही शानदार और ऊंचाई लंबाई बहुत ही बढ़िया। तो ये देखिए यहाँ पे जजेस बिल्कुल बारीकी से चेक कर रहे हैं कि बहुत ही बढ़िया पूंछ चेक की जा रही थी अभी एक जज जज के द्वारा, क्योंकि जो इस Bull की पूंछ है थोड़ी छोटी लग रही थी, तो उसको भी चेक किया जा रहा है कि कहीं काटा हुआ ना हो। तो ये देखिए काफ़ी शानदार चाल जो Bull की है, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार कंपटीशन हुए हैं यहाँ पे। हम सभी कंपटीशन, जितने भी कंपटीशनों की हमने वीडियो बनाई है, धीरे धीरे आपको दिखाएंगे। और अभी ये देखिए इस Bull को लेके जाया जा रहा है, दोनों बुलों में से सेलेक्ट किया जाएगा कौन सा Bull जो Breed Championship में आगे जाके जो फाइनल में पार्टिसिपेट करेगा, कौन सी भैंस के साथ करेगा, वो किया जाएगा। ये देखिए ये जो Bull है सैनीपुरा गांव का गोहाना के पास, इस Bull को आगे की तरफ निकाल दिया गया है, सरताज नाम है Bull का, और इस Bull को फाइनल कर दिया गया है जजेस के द्वारा कि Breed Championship में ये Bull जाके जो भैंस आएगी उसके साथ मुकाबला करेगा। अभी देखो ये जो भैंस है दोनों, इनमें से फाइनल किया जा रहा है कि कौन सी भैंस को जजेस के द्वारा लिया जाएगा। तो ये देखिए ये भैंस फाइनल कर दी गई है, नरेंद्र सेक्रेटरी जो प्रधान है उनकी भैंस फाइनल कर दी गई है और इसको इशारा किया जा रहा है आगे लेके जाने का। और ये जो Bull है उसके साथ जाके फाइट होगी दोनों की, और दोनों में से जो पशु जीतेगा वो ब्रीड चैंपियन, murrah नस्ल का जो ब्रीड चैंपियन है वो कहलाएगा। और बहुत ही शानदार जो इनाम ढाई लाख रुपए, दो लाख पचास हज़ार रुपये दिया जाएगा और जो रनर हो, रनर अप होगा उसको एक लाख रुपए इनाम दिया जाएगा। ये देखिए जजेस के द्वारा इशारा किया गया है कि आप इसको आगे लेके चलिए और इसको Bull के साथ खड़ा किया जाएगा, दोनों में कंपैरिजन किया जाएगा। और मोस्टली जो Bull होते हैं वही ब्रीड चैंपियन बनते हैं। और अभी देखेंगे जजेस का क्या फाइनल डिसीजन रहता है। अगर भैंस काफ़ी शानदार और लाजवाब हो तो भैंस बहुत ही कम चांस हुए हैं कि भैंसों को ब्रीड चैंपियन बनाया गया है, लेकिन जो फाइनल डिसीजन होगा उसका अभी दो मिनट में हमें पता लग जाएगा। तो ये देखिए दोनों पशु साथ में खड़े किए गए हैं और ये देखिए मेरे ख्याल से फाइनल हो गया है। लाल रंग का जो फूल है वो भैंस को बांधने की तैयारी चल रही है। ये देखिए जजेस जाके भैंस को ही ब्रीड चैंपियन यहाँ घोषित कर दिया गया है और यहाँ पे ताली बजा के स्वागत किया जा रहा है पशुपालकों द्वारा। और भैंस ब्रीड चैंपियन बनी है नरेंद्र सेक्रेटरी डीडवाड़ी से, जो कि दो लाख पचास हज़ार रुपये इस भैंस ने इनाम जीत के जो murrah नस्ल नस्ल का Breed Championship है उसमें पहले नंबर पे रही है। और जो रनर अप है वो ये Bull है जो सैनीपुरा गांव का, इस Bull को रनर अप घोषित किया गया है। यहाँ मुबारकों का दौर चल पड़ा है। तो रनर अप जो यहाँ पे Bull को किया गया है। तो ये देखिए काफ़ी शानदार भैंस है, इसकी भी हम आपको वीडियो दिखाएंगे। बहुत ही लाजवाब भैंस है, बहुत ही अच्छी। और अलग से हमने सेक्रेटरी साहब की के बारे में भी पूछा है। तो ये देखिए जो Bull है इसका भी हम आपको कंपटीशन दिखाएंगे कि कैसे ये और बुलों को हरा के फर्स्ट रहा है। तो आप हमारे साथ बने रहिए। इन फ्यूचर भी दोबारा से कहूँगा, जो हमारे हमारे साथ यूट्यूब पे नए जुड़े हैं वो आ, आ, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं और जो फेसबुक पे ये वीडियो देख रहे हैं वो हमारे पेज को ज़रूर लाइक कीजिए। अगर आपको हमारा काम पसंद आ रहा है तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ को शेयर कीजिए फेसबुक पे भी और यूट्यूब पे भी। सभी भाइयों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी भाइयों को मेरी तरफ से नमस्कार।